हेलो आदाप नमशकार जैजनीन केमचो दोस्तो वेलकम टुखाना विद खुश्पू आज हम बना रहे हैं एनर्जी बार्स जो की बिना चेनी, शक्कर, गोड या किसी भी आर्टिफिशल स्वीटनर से बना हुआ है इसमें कोई स्वीटनिंग इलेमेंट नहीं है, इसके कारण आप इसे बिलकुल बिना किसी गिल्ट के स्थेंड में एंजॉय कर सकते हैं और बच्चों के साथ शेयर कर सकते हैं और बच्चे भी बिना किसी जिजक के और बिना नानुकुर के इसे जरूर खाएंगे इसके लिए फर्स्ट इंग्रेटिंट जो हमारा है वो है खजूर तो आप सीड्लेस डेट्स ले लिजी या फिर डेट्स के वो इस तरीके से उसके अंदर के सीड्स निकालके क्रश कर लिजी यहां मैंने हाफ कीजी यानि आदा किलो डेट्स लिए है और इसमें एक कप दू और डेसिकेटेड कोकोनेट लिया है डेसिकेटेड कोकोनेट दो कप ले रही हूं मैं इसकी स्पेशल जो इंपोर्टन्स है इस डिश में वो मैं आपको आगे इस वीडियो में बताऊंगी दो कप डेसिकेटेड कोकोनेट और एक चोथाई कप तिल लिया है ठंड में तिल ज जरूरत नहीं है, अब यह सारे इंग्रेडियंट्स हम एक साथ ड्रायर रोस्ट कर ले, आप चाहो तो एक एक करके अलग-अलग भी सबको सेख सकते हैं, काजू और बादाम तो जरूर बच्चे खाते हैं, और इसकी पौश्टिकता के बारे में आपको बताने की भी जरूरत नहीं है, लेकिन अक्रोड ऐसी चीज है, जो बच्चे यूजूली जल्दी से नहीं खाते हैं, जबकि अक्रोड में बहुत सारे इसेंशियल माइनो और बड़ो के लिए भी, इसलिए अक्रोड अगर हम इस डिश में डालते हैं, तो इसका यह आप खाएंगे भी बच्चे और पता भी नहीं चलेगा उनको की यह अक्रोड खा रहा है, और तिल तो ठंड में आप जानते ही है, कि तिल ठंड में गर्मी देने की काम आती है, औ और इसके अंदर की जो ऑइल्स होता है, वो ठंड में बॉडी में एक शाइन, आपकी स्किन में शाइन देने के लिए बहुत इस्तिमाल होता है, उसके अलावा जो डेसिकेटर कोकोनेट में लिया है, यह इस डिश में तो बाइंडिंग का काम करता है, सारे आपकी इसको बाइंट करने के लिए इसके अलावा बहुत सारी विटेमिन्स और मिनरल्स है, और इससेंशिल वेरी इसेंशिल अमाइन असेड्स अड्स और फैटी असेड्स, जिस्से कि यह एक गुड कोलेस्ट्रॉल एड करता है बॉडी में और बाड कोलेस्ट्रॉल को घटाता ह तो इस तरीकी का जो हमारा बहुत ही पॉष्टिक डेसिकेटेड़ कोकोनेट है वो हमने इसमें लिया है इस डेश में बब देख सकते हैं कि यह सारे इंग्रीडियंट्स सिग गया है कोकोनेट हलका ब्राउन गोल्टन होने लग गया तो इस इस टाइम कि अब हमें इसको सेखना बंद करना है अब हम जो हमारा डेट्स थे बिगाये हुए इनको ग्राइंडर में ग्राइंड कर लेंगे आप चाहो तो इसे ऐस सच ही बिल्कुल ऐसे ही यूज कर सकते बिना ग्रा होती है तो इसे हम पीस लेते हैं ग्राइंडर से यह मैंने इसे पीस लिया है बिल्कुल पेस्ट नहीं बनाया है थोड़ा दरदरा पिसा है अब हम एक पैन लेंगे और इसमें यह सारा पेस्ट जो हमारा डेट्स का पेस्ट है यह निकाल लेंगे गीज डालने के जरूद नहीं है पर अगर आप चाहो तो जरूर इसमें घी भी आप आड़ कर सकते है अब धीमी आज पे हम इस टेट्स की पेस्ट को धीरे-धीरे सेख लेंगे इसे हमें कंटिन्यू चलाते रहना पड़ेगा नहीं तो यह पैन से चिपक के जल सकता है अब यह हमारा लगबाग सिख गया है आप देख सकते हैं कि इसमें कलर चेंज हो रहा है इसे हमें तब तक सेखते रहना है जब तक यह पैन से चूटने ना लग जाए अब तब तक हम हमारी यह जो ट्राइफूट समने से इक लिए है इनको थोड़ा सा ग्राइंड कर ले दें मैंने जानबुच कि ग्राइंडर में या मिकसर में इसे ग्राइंड नहीं किया जिससी कि इसका बारिक पाउडर ना हो मैं इसे चौपर में कट कटी हूँ, इसके छोटे छोटे तुकडे हो जाए, बिल्कुल पाउडर ना बने, इस तरीके से मैंने ग्राइंड कर लिया, अब देख सकते हैं इसमें बड़े छोटे सारी साइस के जो हमारे इंग्रेटियंट्स है वो पिसके, तो इस तरीके से हमने ये सारी ड्राइफूट्स चौप कर लिया है, अब ये जो हमारे डेट्स की पेस्ट थे हैं ये भी पूरी तरीके से अल्मोस्ट बन गई है, इसके अंदर हम हमारे ये चौप की उवे जो ड्राइफूट्स है नट्स है इंको आड कर लेंगे, अब देख अब भी हमारी डेट्स की पेस्ट जो है ये रेडी है बल्कुल इस सारी इंग्रीडियंट्स एक साथ मिक्स कर लेंगे कि तो ये मैर इछे से सारे मिक्स हो गए अब चाहोँ तो इसमें इससेंश ढल सकते हैं realizing powder डाल सकते हैं लेकिन मैंने कोई भी flavor या इसेंस इसमें नहीं डाला और अब ये एक ग्रीस्ट प्लेट है जिसमें मैंने घी लगा दिया था थाली में थोड़ा सा इसमें हमने ये सारा मिक्ष्चर निकाल लिया और अब इसे हलकाल का पैट करते हुए दबाते हुए हम इस थाली में फैला लेंगे अपनी मंचा ही थेखने से आप इसे फैला सकते हैं मैंने लगबग एक इंच की इसकी थेखने से रखी है और अब हम इसे लगबग एक घंटे के लिए थंडा कर लेंगे अब चाहों तो फ्रिज में इसे कवर करके रख दीजिए और एक घंटे में यह प्रॉपरली सेट हो जाएगा सेट होने के बाद अब हम मंचा ही शेप में इसे कट कर लेंगे यह हमारे एनरजी बार्स रेडी है तो दोस्तो कैसी लगी आपको यह रेसिपी जरूर पताईए लाइक केजिए शेयर केजिए इस चैनल को सबस्क्राइब केजिए और जरूर पताईए कि आपको यह रेसिपी और मेरे दूसरी रेसिपी कैसी लगी थैंक यू फो वाचिंग खाना विद खुश्बू